Hi friends, V P beautiful art and idea channel में स्वागत है आपका। आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि गिफ्ट बॉक्स कैसे तैयार कर सकते हैं। उसके लिए इस तरह से हम स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। पांच पीसेस सेम साइज़ में कट करने का है हमें, इस तरह से। और ये ऊपर का इस तरह से कट करना है। अभी हमें नीचे का बेस लेके ऊपर के बेस ऊपर का बेस थोड़ा साइडों में से एकदम हल्के से ज़्यादा कट करना है, इस तरह से। और ये साइड के भी चेक कर लेना, अगर साइड में अगर एक्स्ट्रा होता है तो उसे भी कट करके ले निकाल लेना। अभी हम नीचे का बेस तैयार करेंगे। पहले इसे अच्छे से रख लेते हैं, सेट कर लेते हैं सभी को रख के। इस तरह से सेट करने के बाद अभी हम टेप की मदद से इसे चिपकाएंगे। अच्छे से प्रेस कर दीजिए। और दूसरी साइड में भी हमें इसी तरह से चिपकाना है। और बाकी के दोनों साइड भी इसी तरह से करेंगे हम, और ऊपर का भी इसी तरह से। फ्रंट एंड बैक दोनों साइड हम टेप से चिपका के ले लिए, और ये ऊपर का भी फ्रंट एंड बैक दोनों साइड टेप की मदद से चिपका के ले लिए है। अब हम गिफ्ट पेपर लेंगे और इसे ओपन करेंगे और इसे रख के देखेंगे किसमें सेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर गिफ्ट पेपर एक्स्ट्रा ज़्यादा बड़ा है तो उसे आप कट करके निकाल दीजिए। ये एकदम बराबर है। अभी साइडों से हम थोड़ा थोड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा पेपर कट करके निकाल देंगे, कुछ इस तरह से, इस तरह से। दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से कट करना है। साइडों में से थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा छोड़ना है और जो एक्स्ट्रा पेपर है उसे कट करना है।
बाकी के साइड में भी इसी तरह से कट करके निकाल देंगे हम। और जो हम नहीं कट करे थे ये जो कॉर्नर्स है, ये कॉर्नर्स को भी नीचे तक कट करेंगे हम इस तरह से। अब हम इसे उल्टा करेंगे और सारे साइड में ग्लू अच्छे तरह से फैला देंगे कुछ इस तरह से। हम इसे वापस अभी सीधा कर देंगे। और जो ये साइड का है ये थोड़ा अच्छे से प्रेस कर लेते हैं ताकि अच्छे से चिपक जाए। और इस साइडों का भी इसी तरह से हम ग्लू की मदद से चिपका देते हैं। अच्छे से इधर भी ग्लू फैला देंगे। इसे भी हम प्रेस कर देंगे। जो ये एक्स्ट्रा पेपर दिख रहा है इसे हम कट करके निकाल देंगे अभी और प्रेस कर देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से करना है। ग्लू को वापस अच्छे से फैला देंगे और इसे प्रेस कर देंगे। और जो एक्स्ट्रा पेपर है उसे भी कट करके निकाल देंगे।
इधर भी उसी तरह से ग्लू लगाना है और इसे फैला देंगे अच्छे से। और बाकी के दोनों साइड भी इसी तरह से हम चिपका के ले लेंगे। और जो आपको पता है ये मैंने साइड में से कट करके निकाली थी, वही पेपर हम यूज़ करेंगे इधर। इस तरह से हमें सेट करना है। हम चेक कर लेते हैं कहीं बड़ा तो नहीं हो रहा, छोटा नहीं पड़ रहा। अगर बड़ा है तो कट कर लेंगे, एक्स्ट्रा जो भी पेपर रहेंगे उसे निकाल देंगे। अभी हम ग्लू अच्छे से लगा के फैला देंगे और इसे चिपका देंगे। इसी तरह से हमें दूसरे साइड में भी करना है। और हल्के हाथों से वापस इसे भी प्रेस कर देंगे। हम बीच का भी इसी तरह से करेंगे, ग्लू को अच्छे से फैला देंगे। इस तरह से इसे भी सेट कर देंगे और हल्के हाथों से प्रेस कर देना। और ऊपर का बेस हमें कुछ इस तरह से तैयार करना है। हम टेप की मदद से इसे चारों साइडों में अच्छे से रैप कर देंगे सेट करते हुए। एक से दो बार आपको रैप करना है।
हम कॉर्नर से थोड़ा आगे लेकर जाके इसे कट कर देंगे। आप टेप भी इसमें कलर वाला आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। हमारा तैयार हो गया है अभी। और इसे भी गिफ्ट पैकिंग में कवर लेके पैक कर देंगे अच्छे से। हमें इसे पहले देख लेना चाहिए, थोड़ा नीचे तक आए तक हमें एक्स्ट्रा लेना चाहिए दोनों साइडों से, हमें इस तरह से नहीं लेना है। इस तरह से नीचे तक आए थोड़ा एक्स्ट्रा, और जो एक्स्ट्रा पेपर है उसे कट करके निकाल देंगे। अब ये ठीक है, बराबर आ रहा है। ये जो साइड के कॉर्नर्स है हमें ये कॉर्नर से इसे कट करना है इस तरह से। अब इसे हम अंदर के साइड में फोल्ड करेंगे। हमें कुछ इस तरह से इसे चिपकाना है। जो अंदर का एक्स्ट्रा पेपर है उसे कट करके निकाल देंगे हम, और इधर भी ग्लू से हम चिपका देंगे इसे। अंदर के साइड में से प्रेस करना है इस तरह से। दूसरा भी हम इसी तरह से करेंगे, अंदर के साइड फोल्ड करना है और जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर देना है। इसे भी ग्लू से चिपका देंगे। हम बॉक्स के ऊपर भी ग्लू लगाएंगे और नीचे के साइड में भी, और इसे अंदर के साइड फोल्ड कर देंगे।
बाकी के दोनों को भी इसी तरह से करेंगे हम। हम अंदर के साइड नहीं चिपकाए थे, अभी अंदर के साइड चिपका देंगे इसे। हम इधर ऊपर बॉक्स के ऊपर भी ग्लू लगाएंगे और नीचे के साइड में भी, साइड में भी, दोनों साइड। इसे हल्के हाथों से प्रेस कर लेंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। और इसे भी इस तरह से हमें सेट करना है। इधर भी ग्लू लगा देंगे और इसे धीरे धीरे हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे ताकि चारों साइड अच्छे से चिपक जाए। ये कुछ बनने के बाद इस तरह से दिखाई देगा। और जो आपका गिफ्ट है इस तरह से रख देने का और इसे इस तरह से पैक कर देने का। ये कुछ बनने के बाद इस तरह से दिखाई देगा। आप चाहे तो इसे सैटिन रिबन से बांध सकते हो। ये खोलेंगे तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा।
अगर आप नीचे का इस तरह से खुला नहीं रखना चाहते तो ऊपर का मैंने जिस तरह से टेप लगाई हूँ उस तरह से इसे भी पैक कर सकते हैं। मैंने दूसरा बनाई हूँ वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से आप प्लेन पेपर से भी बना के उसको अंदर डेकोरेशन कर सकते हैं इस तरह से, और ऊपर के बॉक्स को भी इस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। इसे भी इस तरह से पैक कर देने का। सॉरी, इसे खोलेंगे तो कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक एक शेयर ज़रूर कर देना, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना। एंड नई वीडियो के साथ फिर जल्दी आएंगे। एंड तब तक के लिए बाय बाय। मेरी दूसरी वीडियो है नेल पॉलिश को लेके, तो ज़रूर देखना।